अस्सलाम वालेकुम YouTube viewers, welcome back to my channel hot and tasty. उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज हम बहुत ही झटपट और मज़ेदार BakeryStylePineappleCake बनाएंगे, जो बहुत ही इजी रेसिपी है। चलते हैं हम रेसिपी की तरफ। मैंने सबसे पहले यहाँ पे एग्स लिए हुए हैं फोर मीडियम साइज़ के। इसको मैं एक बाउल में ऐड करूँगी। अब मैं इसमें शुगर ली हुई है मैंने, रेगुलर शुगर हाफ़ कप, वो ऐड करूँगी और इसको मैं करूँगी अच्छी तरह से मिक्स। और हम फिर इसे इलेक्ट्रिक बीटर से जो है विस्क करेंगे ताकि इसका जो है डबल साइज़ हो जाए। ये देख रहे होंगे आप, ज़बरदस्त सा इसमें मिक्स हो रहा है ये। और मैं इसे कंटिन्यूसली विस्क कर रही हूँ। कम अज़ कम दस से पंद्रह मिनट आपको इसमें लगेंगे विस्क करने में और ये इस तरह फोमी लाइक हो जाएगा। देख रहे होंगे कितना ज़बरदस्त सा ये मिक्स हो गया है चीनी इसमें। और अब मैं इसमें नमक ऐड करूँगी वन पिंच, एक चुटकी आप नमक ऐड करेंगे। बेकिंग पाउडर जाएगा वन टीस्पून। मैदा मैं ऐड कर रही हूँ वन कप, छाना हुआ मैदा है ये। और थोड़ा थोड़ा करके हम इसे फोल्ड करेंगे इस बैटर में। इस तरह आहिस्ता आहिस्ता फोल्ड करते जाएं और ये बहुत अच्छे से मिक्स होता जाएगा इसमें। अब मैं रिमेनिंग मैदा इसमें ऐड कर देती हूँ ताकि इसमें कोई लम्स नहीं रहें, इसलिए हम इसको थोड़ा थोड़ा करके इसमें ऐड कर रहे हैं। ये देखें, इस तरह मैं फोल्ड कर रही हूँ। अगर आप चाहें तो इसे थर्टी सेकेंड्स के लिए विस्क भी कर सकते हैं। ये देखें, अच्छे से हमारा बैटर तैयार है। अब मैं इसमें वनीला एक्सट्रैक्ट ऐड कर रही हूँ हाफ़ टी स्पून। जब ये बिल्कुल अच्छी तरह से स्मूथ हो जाएगा। ये देखें, बहुत अच्छे से मेरा मैंने फोल्ड किया है इसे और ये बिल्कुल इसमें कोई लम्स नहीं है, बिल्कुल स्मूथ तैयार है। अब मैं इसमें वनीला एक्सट्रैक्ट ऐड कर रही हूँ हाफ़ टी स्पून और इसको भी हम अच्छे से फोल्ड कर लेंगे।
आप इसकी कंसिस्टेंसी देख सकते हैं, कितना गाढ़ा गाढ़ा सा हमारा बैटर तैयार है। अब मैंने यहाँ पे एक मोल्ड लिया हुआ है, उसको हम ऑयल लगा लेते हैं। कुकिंग ऑयल मैं ले रही हूँ इसमें वन टीस्पून और इसको हम अच्छी तरह से कवर कर लेंगे, बॉटम को भी और साइड्स पे भी अच्छी तरह लगाएंगे ताकि हमारा जब Cake राइज़ हो तो वो स्टिक ना हो इस पर। अब ये बैटर पोर करूँगी मैं, बस इसको इस तरह डालते जाएंगे, ये खुद ब खुद स्प्रेड होता जाएगा। और इसको एंड में हम टैप कर लेते हैं ताकि कोई भी बबल्स हैं वो ख़त्म हो जाए। यहाँ पे मैंने प्री हीट जो है पॉट किया हुआ है मीडियम टू लो फ्लेम पे 15 मिनट्स के लिए। इसमें रख के हम बेक कर रहे हैं 40 टू 45 मिनट्स के लिए मीडियम टू लो फ्लेम पे। देखें 40 टू 45 मिनट्स हो गए हैं, देखते हैं टूथपिक हमारी क्लियर आई है, इसका मतलब ये Cake रेडी है। अगर आपका रेडी ना हो फिर 40 टू 45 मिनट्स के लिए तो आप इसे 5 से 7 मिनट पे इसी फ्लेम पे रख सकते हैं। ये मैं ठंडा होने के लिए रख रही हूँ Cake को और फिर इसके एजेस क्लियर करेंगे। यहाँ पे मैंने Pineapple का एक टिन लिया हुआ है और इसके इस तरह चंक्स अलग कर लिए हैं और Pineapple सिरप एक अलग बाउल में निकाल लिया है। और इधर मैंने ली हुई है आइसिंग शुगर जो कि हाफ कप। अब सबसे पहले मैं हैवी व्हिपिंग क्रीम लूँगी जो कि हम केक्स में यूज़ करते हैं, वन एंड हाफ कप। इसको हम अच्छी तरह से विस्क करेंगे। आप चाहें तो इलेक्ट्रिक बीटर से कर लें या हैंड बीटर से कर लें ताकि अच्छे से ये जो है गाढ़ी हो जाए। ये देखिए ज़बरदस्त सी तैयार हो गई हमारी फ्रॉस्टिंग। अभी इसी में मैं जो है फिर आइसिंग शुगर भी ऐड कर दूँगी। कम अज़ कम हम इसे 10 मिनट्स के लिए विस्क कर रही हूँ ताकि अच्छे से मिक्स हो और फिर हम इसमें आइसिंग शुगर ऐड करेंगे। ये देख रहे हो आप, मज़ीद ये डबल होती जा रही है और थिकनेस होती जा रही है इसमें। अब मैं आइसिंग शुगर ऐड कर रही हूँ जो कि मैंने हाफ़ कप ली हुई है और इसको भी हम इस तरह फोल्ड करेंगे। पहले मिक्स कर लें ताकि उड़े ना आइसिंग शुगर। अब हम इलेक्ट्रिक बीटर ऑन कर लेते हैं। ये देखें बहुत अच्छे से हमारी ये गाढ़ी हो गई है।
फ्रॉस्टिंग तैयार हो गई है Pineapple Cake की। अब मैंने यहाँ पे जो है Cake लिया हुआ है और उसके स्लाइसेस कर लिए हैं। हाफ हाफ हमने दो प्लेट्स में कर लिए। अब हम इसके बॉटम वाले साइड पे जो है Pineapple सिरप लगाएंगे ताकि मॉइस्ट रहे हमारा Pineapple Cake. अगर आप ये स्किप कर देंगे तो ये बहुत हार्ड हो जाएगा Cake, तो इसलिए मस्ट है कि आप इसमें शुगर सिरप या Pineapple सिरप जो है इसमें ऐड करें। ये देखिए मॉइस्ट हो रहा है हमारा Cake. और अब जो है मैं इसमें क्रीम ऐड करूँगी। अच्छी तरह से हम इसे लगाएंगे, स्प्रेड कर लेते हैं हर तरफ। ये देखिए मैं अच्छे से इसे स्प्रेड कर रही हूँ। कॉर्नर्स इसके मैंने कवर कर लिए हैं, साइड्स इसकी कवर कर लिए हैं। अच्छी तरह से हम इसे स्प्रेड कर रहे हैं। और ये ठंडी ठंडी व्हिपिंग क्रीम है, जितनी ठंडी होगी क्रीम वो लगाना आसान होगी हमारे लिए। और ये ठंडा ठंडा आप सर्व करें इसे, तो ये बहुत अच्छा मज़े का Pineapple Cake लगता है। ये देखें ज़बरदस्त से इसके साइड्स भी मैं कवर कर रही हूँ। अब मैंने Pineapple के जो चंक्स थे उनके बिल्कुल बारीक चॉप कर लिए हैं कुछ पीसेस को, और वो हम इस तरह स्प्रेड कर देंगे तो इसका जायका बहुत इन्हेंस होगा Pineapple Cake का। चंक्स बहुत अच्छे लगते हैं आते हुए। ठीक है, ज़बरदस्त से मैं इसमें स्प्रेड कर रही हूँ। ये फर्स्ट लेयर हमारी कंप्लीट हो गई है। अब हम जो है सेकंड लेयर की तरफ चलते हैं। अब मैं सेकंड लेयर लगाऊंगी। इसको मैंने स्लाइस को रखा। अब हम इसे अगेन Pineapple का सिरप जो है हम इस पे रखेंगे ताकि ये स्प्रेड हो कर देंगे, ताकि जो है मॉइस्ट रहे हमारा Cake. ये देखें अब मैं इसमें क्रीम लगाऊंगी ताकि ये अच्छे से हम इसे कवर कर लें, इस Cake को भी। इतना मज़े का ये Cake बनता है, बहुत ही डिलीशियस लगता है। आप इसे बर्थडे पार्टीज़ में बनाएं, बहुत ही यम्मी Cake लगेगा ये। ये देखें, ज़बरदस्त सा मैंने हर तरफ से इसे स्प्रेड कर दिया है। राउंड करती जा रही हूँ मैं और कवर करती जा रही हूँ क्रीम से इसे, चाहे आप स्क्रैपर से कर लें। ये देखें बिल्कुल प्लेन हो गया है। अब मैं इसमें जो है इसकी हम बहुत अच्छे से कोई भी डिज़ाइन बना लेते हैं, Pineapple चंक्स रख देते हैं सारे, इस तरह मैं रख रही हूँ। बहुत ही मज़ेदार ये Cake हमारा तैयार है। जितना आप इसे ठंडा करके खाएंगे इसका टेस्ट बहुत ही मज़ा दुबाला हो जाएगा आपका। ये देखें, बहुत सिंपल और इजी रेसिपी है ये, और वो भी हम without oven pineapple cake बनाया हमने। देख सकते हैं आप कितना डिलीशियस लग रहा है ये Cake. उम्मीद है आपको मेरी वीडियो ये पसंद आई होगी। अगर वीडियो अच्छी लगे तो इसे ज़रूर लाइक करें और मेरे चैनल Hot & Tasty को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा। फिर मिलूँगी मैं एक नई और मज़ेदार रेसिपी के साथ इंशाअल्लाह। अल्लाह।